सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। vedic jeevan paddhati की इस कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। वेदों का स्वाध्याय हमारे संपूर्ण जीवन के लिए और इस जगत के लिए अत्यंत कल्याणकारी है। हम प्रत्येक कार्य को, प्रत्येक कर्म को विचार पूर्वक करें, इस वेद ज्ञान से ओतप्रोत होकर के करें। इसलिए वेद का अर्थ ही यही है, विद विचारणे विद सत्तायाम विद्रिलाभे। तो हम किसी भी कर्म के अनुष्ठान में, स्वधर्म के अनुष्ठान में जब विचार पूर्वक उस कर्म को करते हैं तो उससे हमारा उत्तरोत्तर विकास होता जाता है। उत्तरोत्तर हम अपने जीवन को दिव्य बनाते चले जाते हैं और अपना भी और इस संसार का अत्यंत कल्याण करने में समर्थ हो जाते हैं। हम सात्विक जीवन वाले हों, दैवी संपत्ति से युक्त हमारा जीवन हो, हम दुर्गुणों से, दुर्व्यसनों से, दुर्व्यवहारों से, दुखों से, द्वंद्वों से बचें और उसके लिए अहर्निश साधनारत रहना, अहर्निश पूरी जागरूकता में रहना और वे परमपिता परमेश्वर जो बहुत दयालु हैं, कृपालु हैं, वो हमारे एक एक कर्म का, एक एक क्रिया का, चाहे हम मन से, वाणी से या शरीर से जो कुछ भी हम कर रहे हैं, हमारी जो चेष्टाएं हैं, हमारी कुचेष्टाएं हैं, या ये कहें कि हमारा जो भी व्यवहार हो रहा है इस संसार के लिए, संसार में उस प्रभु से कुछ भी छिप नहीं सकता है। कुछ भी हम बचा करके मन में विचार नहीं कर सकते, कुछ आँखों से देख नहीं सकते, कुछ कानों से सुन नहीं सकते, क्योंकि सबके अंदर वही विद्यमान है। हर पल हर क्षण इस भाव को संजो करके जीना और उसके लिए आवश्यक है कि अपने सात्विक आहार को हम ग्रहण करें। जितना अच्छा सात्विक, पौष्टिक और सुखकारी जो आहार है या सात्विक जो अन्न है, उसी से जीवन की प्रत्येक स्थिति को हम दिव्यता से संपन्न कर सकते हैं। इस भाव को यहाँ पर कि सात्विक अन्न और दूध आदि से हमारा सोम का रक्षण होता है और वो हमारे अनुकूल हो जाता है। हम उसको सही ढंग से समझें, जानें, उसके लिए हम इस वेद मंत्र को आपके समक्ष रखते हैं। ऋग्वेद के नवे मंडल के जो बासठवें सूक्त के पांचवें मंत्र को आपके समक्ष में रख रहा हूँ। पहले लिखता हूँ, फिर चर्चा करूँगा। यह नवे मंडल के बासठवें सूक्त का पांचवा मंत्र बहुत ही सुंदर वेद मंत्र है। ओम ओम शुभ्रमंधो देववातामप्सु। देववातामप्सु धूतो नृभिः सुतः। नृभिः सुतः।
स्वदंती गावः पयोभिः। गावः पयोभिः। ऋग्वेद के नौवें मंडल के बासठवें सूक्त का यह पांचवा मंत्र है। ॐ शुभ्रमन्धो देववातमप्सु धूतो नृभिसुतः स्वदन्ति गावः पयोभिः। ॐ शुभ्रमन्धो देववातामप्सु धूतो नृभिसुतः स्वदन्ति गावः पयोभिः। शुभ्रमन्धो देववातमप्सु धूतो नृभिः सुतः। बहुत ही सुंदर भाव है इस वेद मंत्र का। कहा कि जब गावः, गावः अर्थात बहुवचन का प्रयोग किया है, हमारा संपूर्ण जीवन यह जगत उस प्रभु के द्वारा बनाया गया है। उस प्रभु की कृपा से हम जीवन और इस जगत को देख पाते हैं। परस्पर एक दूसरे का सहयोग करते हुए प्रकृति और पुरुष का यह जो संपूर्ण दृश्य अदृश्य जड़ चेतन जो भी उस परमात्मा की कृति है, उसमें अपने अपने जीवन को इस सात्विक ज्ञान से सात्विक आत्मिक अर्थात आत्म कल्याण को मूल में रखते हुए बिना किसी भूल के हमको आगे बढ़ने का योग के पथ पर, अध्यात्म के पथ पर, संसार और इस सागर या ये कहें कि भवसागर से पार होने के लिए, असार संसार को यदि हम पार करना चाहते हैं भोग वृत्ति से बच करके, लोभ वृत्ति से बच करके, तो उसके लिए अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखना। तो कहा कि गाय जो गौ, इंद्रियों को गौ कहते हैं, रसना को भी गौ कहते हैं, तो ये जो हमारी इंद्रियां हैं देववातम, देवताओं से प्रार्थित, देवताओं से जो है जाए गए, शुभ्रम अंधः, शुद्ध सात्विक अन्न को पयोभी दूध के साथ स्वदंती खाती हैं। तो निसंदेह यह नृभि उन्नति पथ पर चलने वालों से सुतः शरीर में उत्पन्न हुआ हुआ यह सोम अपसुधूतः कर्मों में शुद्ध किया जाता है। विदाउट कर्म किए हम रह नहीं सकते। बिना कर्म का कोई भी व्यक्ति इस जीवन को जीने वाला हो ऐसा कहीं मिलेगा ही नहीं, क्योंकि बिना कर्म किए, बिना अपने आप को इस स्वधर्म में, इस आत्म कल्याण के पथ पर चलने के लिए स्वयं पुरुषार्थ करना पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले अपने मन मस्तिष्क को हम सात्विक बनाएं और मन मस्तिष्क को, बुद्धि को सात्विक बनाने के लिए, अपने संस्कारों को सुसंस्कारों में परिवर्तित करने के लिए कल्याणी वेदवाणी का हम स्वाध्याय करें और अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखें। तो कहा कि यह शरीर में उत्पन्न हुआ हुआ जो सोम है वह अपसुधूतः कर्मों में शुद्ध किया जाता है। सात्विक अन्न का व दूध का सेवन से उत्पन्न जो सुकर्म सेवा हम करेंगे तो सात्विक अन्न व दुग्ध के सेवन से उत्पन्न जो सोम है, जो शरीर की धातुओं का अंतिम सार है, शरीर में वह सुरक्षित रहता है। यह सोम कर्मों में शोधित होता है, अर्थात जब हम कर्मों में लगे रहते हैं तो कर्मों की कुशलता हमारे अंदर स्थापित होने लगती है। योगा कर्मसु कौशलम कहा है। तो अपने मन पर, अपनी वाणी पर, अपने संपूर्ण शरीर पर, अस्तित्व पर हमको संयमित, व्यवस्थित और शुद्ध व्यवहार करने का प्रयत्न करना चाहिए। इसलिए यहाँ पर जो बात कही है कि स्वदंती गावहा पयोभी, अर्थात जब हम इस प्रकार से जीवन को जिएंगे, इंद्रियों पर नियंत्रण रखेंगे, शुद्ध आहार विचार व्यवहार रखेंगे और जो कुछ भी हमको इस जीवन में परमात्मा के द्वारा सुनिश्चित किया गया है और हमारी भी यह जो जीवन की स्थिति होती है, जो गति होती है, प्रगति होती है, वह भी अत्यंत महनीय है। इसलिए हम कभी भी इसका तिरस्कार न करें। मन में भक्ति का भाव आए तो उसको बाहर आने दें, मन में ना रखें, हृदय में ना रखें। उस भक्ति को ऐसा विस्तृत करें कि अन्य हजारों लाखों लोग आकर के उस ज्ञान का, उस विज्ञान का अनुभव कर सकें, उसको आत्मसात कर सकें। संसार का कल्याण करना ही हम सब श्रेष्ठ जनों का परम कर्तव्य है। और कल्याण व्यक्ति वही कर सकता है जो अपने बाहुबल से, अपने शरीर बल से, अपने मन बल से, अपने तन बल से बिल्कुल सक्षम है। और जो निर्बल दीनहीन स्थिति में लोग होते हैं वो स्वयं भी दुखी होते हैं और दूसरों को भी दुखी करते हैं। इसलिए सात्विक आहार, सात्विक विचार, सात्विक व्यवहार, सात्विक संस्कार की यह पावनी जो हमारी परंपरा है, इसको हमको अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए सतत जो हमारा गंतव्य है, प्राप्तव्य है, उसको जरूर आत्मसात करें और उसके लिए पूरा पुरुषार्थ करें। इस प्रकार से यह बहुत सुंदर बात कही कि सात्विक अन्न, क्योंकि जैसा खाएंगे अन्न वैसा हो जाएगा मन, जैसा पिएंगे पानी वैसी हो जाएगी वाणी। तो अपने मन पर भी हम नियंत्रण रखें, उसके लिए अन्न पर नियंत्रण आवश्यक है। अब कुछ भी मिला बस खाते गए खाते गए, कैसे वो बेईमानी का कमाया हुआ धन है या चोरी से किया हुआ धन लाया और उस धन से आपको कुछ आहार देता है, तो वह समझ लीजिए कि हमारे मस्तिष्क को भी दूषित करता है और उस समाज को भी हानिकारक है वह। इसलिए बिना दिखावा के अपने जीवन और जगत को अच्छा बनाने के लिए सर्वप्रथम जो सीढ़ी है वो आहार है। आहार शुद्धौ सत्व शुद्धि कहा कि आहार की शुद्धि होने से हमारे विचार की, हमारे संस्कारों की शुद्धि हो जाती है। इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं होना चाहिए। हम गोदुग्ध का सेवन करें, अन्न का सेवन करें और इस प्रकार से गोदुग्ध, गो अन्न, अलग-अलग प्रकार के जो जीवन में शुद्धता से, पवित्रता से जी सकते हैं, उनके लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण उपदेश है। इसलिए भगवान ने भी कहा है कि नित्याहार विहारश्च, यह जो नित्य का आहार विहार व्यवहार है, इसमें सुधार यदि हो गया, इसमें सुधार हो गया तो जीवन हमारा धन्य हो जाता है। और ये कहा कि अधिक भोजन करना और विपरीत भोजन करना, विपरीत अन्न का ग्रहण करना, ये घातक होता है, इसलिए इससे बचें। और सदा सर्वदा सर्वत्र जो सात्विक आहार है उसका सेवन करें। बहुत ही सुंदर बात कही है चरक संहिता में कि हिताशी स्यात् मिताशी स्यात् काल भोजी जितेंद्रियः पश्यन रोगान बहून कष्टान बुद्धिमान विषमशनात्। अर्थात ये कहने का आशय ये है कि यदि सात्विक आहार लेते, सात्विक आहार भी कभी-कभी राजसिक हो जाता है। क्यों राजसिक होगा या तामसिक होगा? हमको दुग्ध पान करना है या जो है गोघृत या जो है कोई भी वस्तु, कोई भी खाने पीने की कोई भी, हम एक गिलास दूध पी सकते हैं और हमने 5 गिलास दूध पी लिया तो वह भोजन या जो आहार है, जो दुग्ध आहार है, वह हमारे लिए सात्विक तो कह सकते हैं, लेकिन जब वो पचेगा नहीं तो हमारे लिए वो घातक हो जाता है। सात्विक आहार है, शुद्ध आहार है, पवित्र आहार है, सेवन करना चाहिए, लेकिन उसका परिणाम क्या होगा, उसका परिमाण क्या होगा, ये हमको समझना है। यदि एक गिलास दुग्ध का सेवन करने में कोई हानि नहीं है, पेट ठीक है, तो वैसा ही पीना चाहिए। और यदि हिताशी स्यात् मिताशी स्यात् कहा है कि यदि वह हितकारी है और मितकारी है, अर्थात जो अच्छी चीज़ है उसको संख्या के अनुसार ही लेना है। संख्या अर्थात जितनी जो है आप जो है उन चीज़ों को सेवन कर सकें जो आपके लिए कल्याणकारी हों, तो इस प्रकार से जो ऐसा खाएगा और वह काल भोजी जितेंद्रिया का, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है कि सात्विक आहार के साथ साथ व्यक्ति को यह भी विचार करना चाहिए कि भोजन का समय क्या है, आहार का समय क्या रखें। तो यह जीवन में बहुत ही गतिमान हमको बनाता है। यदि हम इस प्रकार से भोजन के विषय में जागरूक होते हैं तो हिताशी स्यात् मिताशी स्यात् काल भोजी जितेंद्रिया, समय पर भोजन करें, समय पर सात्विक आहार लें। पश्यन रोगान बहून कष्टान बुद्धिमान विषम स्नात। तो कहा कि मनुष्य जितेंद्रिय बने और विषय अनियमित तथा अहितकारी भोजन करने या उत्पन्न होने वाले रोगों और उनके प्राप्तव्य कष्टों का विचार करके निर्धारित समय पर हितकर और जो हमारे लिए अतिशय कल्याणकारी है वह कार्य करना चाहिए। निसंदेह जो व्यक्ति ऐसे इन वेद मंत्रों को आत्मसात करके जीवन को सदगति की ओर ले जाता है, सन्मति की ओर ले जाता है, उसी की प्रगति होती है, नहीं तो दुर्गति ही दुर्गति है। तो यहाँ जो कहा है सात्विक आहार शुभ्रमंधो देववातम अपसु धूतोग्निभिः सुतः सुदंती गावः पयो, बिना गोरसम को रसो भोजना नाम, बिना गोरसम को रसो कामनी नाम, बिना गोरसम को रसो भूपति नाम। यह गाय जो गौ या इंद्रियों को हम गाय गौ समझते हैं, जो क्रियाशील रहती है, वाणी भी हमारी गौ के समान है, पृथ्वी को भी हम गौ कहते हैं, जो गति करते रहते हैं। लेकिन गति भी मति के साथ हो, भक्ति के साथ हो, युक्ति के साथ हो, तो मुक्ति की ओर ले जाने वाली है। और उसके पीछे उसके जो मुख्य कारण है कि हम अपने गुरुओं, अपने माता-पिता और अपनी ऋषि परंपरा को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए सर्वदा सर्वत्र ऐसा पुरुषार्थ करें, ऐसा जीवन जीने का प्रयत्न करें। और इसी प्रकार से अगले वेद मंत्र में भी यही बात कही है कि मधु रस का अलंकरण। ओम आदिमश्वं न होतारो अशुश्रुम अन्नम अमृताय मध्वो रसम समा सदमदे। मध्वो रसम सध मादे। अब शीघ्र ही उपासना करने के लिए उपासक लोग सदमधे सद्यः सदमद्याद्यंती अस्मिन यज्ञों में मध्वः रसम, इस जीवन को मधुर बनाने वाले सोम के रस को, सार को, अश्रुपूर्णता जो है रस को रस अर्थात अशु शुभन शरीर में ही अलंकृत करते हैं, जिससे अमृताय अमृत तत्व को प्राप्त कर सकें। इस सोम के शरीर में सुरक्षित होने पर शरीर में रोगों का प्रवेश नहीं होता, रोग प्रतिरोधक क्षमता से युक्त हो जाता है और शरीर में हम हर प्रकार से अपने छोटे-छोटे गलत स्वभावों से बार-बार शरीर को रोगी कर लेते हैं, मन को भी रोगी कर लेते हैं। तो कभी-कभी हमारे जीवन में यह भी भाव होना, होना चाहिए, आना चाहिए कि हम कभी भी एक दूसरे विपरीत कर्मों को ना करते हुए वेद अनुकूल आचरण ही करेंगे तो यह बहुत सुंदर जीवन होगा। अलंकरण से हम युक्त हों, हम यज्ञों में प्रवृत्त रहें, सोम शक्ति को हम पूरे शरीर में परिशुद्ध करके अपने जीवन और जगत को कल्याण से भरें। ऐसी हम सबकी शुभकामना, मंगल कामना होनी चाहिए। तो इन्हीं विचारों के साथ आज की कक्षा को यहीं पर विराम देते हैं। ओम शांति शांति शांति।